आप देख रहे हैं अपना फैवरेट चैनल इंग्लिश टुटोरियल्स आसी सर जहां आप तयार कर सकते हैं अपने इंग्लिश, SSC, बैंक, UPSC, स्टेट PSC और अधर कॉम्पेटिटिव एक्जैम्स के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल और बैल आइकन को क्लिक कीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंसती रहे यदि वीडियो सेशन आपको पसंद आता है तो लाइक कीजिए और अधिक सेदिक शेयर कीजिए गुड मॉर्निंग गाईज आज के सेशन में हम बात करेंगे दो एडिटोरियल्स की जिसमें जो हाइलेटेड वर्ड्स है वो लिस्ट आपको मिल जाएगी टेलेग्राम चैनल से इस दो एडिटोरियल सेशन जो हम डिसकस करने वाले हैं पर्टिकुलरली इन ही का स्क्रिन शोट आप प्रप्ट कर सकते हैं टेलेग्राम चैनल से साथ ही इसकी पीडियेप भी प्रप्ट की जा सकती है तो टेलेग्राम चैनल पर अगर अब तक नहीं जुड़ पाएं हैं आ द्वारा आप हमारी एप को डाउनलोड कर सकते हैं वहां से जो पेड़ कोर्सेज हैं ससी और बैंक या फिर दोनों के लिए वह आप वहां से प्राप्ट कर सकते हैं चलिए स्टार्ट करते हैं यह सेशन आप से उमीद है कि आप अधिक से अधिक संख्या में लाइक करेंगे अधिक से दिक संख्या में शेयर करेंगे ताकि वो विद्यार थी जो कि एक सही प्रकार से एडिटोरियल एकसेस करना चाहते हैं सीखना चाहते हैं कि कैसे निउस पर पढ़ा जाता है उनको भी हेल्प मिल पाएगी तो मॉब्ड फ्रीडम्स सबसे पहला एडिटोरियल है मॉब्ड फ्रीडम्स मॉफ्ड का मतलब होता है बदला हुआ चेंजड कह सकते हैं आप तो फ्रीडम्स वो स्वतनतरता वो आजादी जो की बदली हुई आजादी है अलग अलग लोगों के लिए अलग अलग प्रकार की जादी है ये कहा गया है इस हेड्लाइन में by seeking an apology while granting bail the Supreme Court downplayed the misuse of law by seeking an apology apology का मतलब होता है maffie seek का मतलब چاہना या तलाश करना होता है by proposition है इसलिए यहाँ पे seeking ing form का प्रियोग है तो माफी मांगने के द्वारा माफी मांगकर while granting bail bail का मतलब जमानत है, grant का मतलब सुविकार करना है तो जमानत देने के दौरान जो माफी चाही गई है सुप्रीम कोर्ट के द्वारा तो सुप्रीम कोर्ट ने downplayed the misuse of law तो जो misuse of law है, दुरूपयोग है कानून का उसको उसने डाउन प्ले किया है सुप्रेम कोर्ट ने डाउन प्ले का मतलब होता है अपमानित करना कह सकते हो या किसी चीज़ की इंपोर्टेंस को घटाना कह सकते हो तो जो दुरुप्योग होता है कानून का जो दुरुप्योग हुआ है गलत तरीके से किसी विक्टि के खिलाफ कानून का यूज किया गया है तो उस मिस्यूज आफ लो को डाउन प्ले कर दिया है सुप्रीम कोट ने किस के दुआरा जमानत दे कर जो माफी मांगना चाही है तो ये पुरा मामला क्या है वो पूरा समझ में आएगा उसको पढ़ने के बाद लेकिन इसका exact meaning हो बता रहा हूँ आपको by seeking and apology apology का मतलब माफी है, seek का मतलब चाहना है, grant का मतलब सुईकार करना है, bell का मतलब जमानत है के दोरान जमानत स्विकार करने के दोरा जो सुप्रीम कोर्ट के दोरा अपलोजी सीक की गई है माफी मांगी गई है तो इस प्रकार से मिस्यूज ऑफ लो है उसको मतलब इसने डाउन प्ले किया है मतलब एक्चिल में होना कुछ और चाहिए था इसकी किलाफ कड़ी कारवाई ही होने चाहिए कि माफी मांग कर ही काम चला गया है तो डाउन प्ले किया है यह कहना चाहरा है दे केस ऑफ बीजेपी यूआ मोर्चा फंक्शनरी बिंग अरेस्टेड इनवेस्ट बैंगल फॉर शेरिंग अ मॉप्ड इमेज ऑफ चीफ मिनिश्टर मम्ता बैनर जी डेमोंस इनवेस्ट बैंगोल जिनने गिरफतार किया गया वेस्ट बैंगोल में किसके लिए गिरफतार किया गया वह आगे कारण दे रखाए आपको तो फॉर एक ऐसा प्रेपजिशन है जो आपको बता सकता है प्रयोजन क्या था उद्देश्य क्या था प्रेपजिशन प्लस आइ जो Share की गई थी उसके कारण उनको गिर फ्तार किया गया यह तरशाता है डिमॉंस्त्रेट करता है मतलब दरशाता है अब यह तरह रहा है क्योंकि यहां पर दकेस थीर जो केस है सिंग्विलर है इसलिए हाँ पे demonstrates का प्रियोग है, singular का प्रियोग है कि कितना गलत और कितना बगएर किसी आवशक्ता के दमनकारी ओप्रेसिव का मतलब दमनकारी होता है, अत्याचारी होता है लीगल प्रोसेसेज जो कानूनी तरीके हो सकते, can turn out to be turn out का मतलब है, result के रूप में बहार आना किस प्रकार से दमनकारी जो नीतियां हैं, जो लीगल प्रोसेसेज हैं वो कितना ओप्रेसिव हो सकती हैं, needlessly और कितना गलत हो सकती हैं ये पता लगा इस case के दुआरा The police in Havada registered a case Havada में police ने एक case register किया And arrested Priyanka Sharma under irrelevant and non-existent provisions और Priyanka Sharma को गिरफतार किया Irrelevant का मतलब है, इसंगत होता है Non-existent provisions का मतलब है, वो नियम जो की अस्तित्व में है ही नहीं वो नियम जो की exist नहीं करते हैं तो उन नियमों के तहत और इसंगत नियमों के तहत कह सकते हैं एक magistrate ने अपना दिमाख बिलकुल भी नहीं लगाया Little application, application apply करने का process होता है Little लगा रखा है, इसका मतलब यहां पे ना के बराबर है तो एक magistrate ने बिलकुल दिमाख नहीं लगाया While reminding her to judicial custody Judicial custody में उसको remand करने के दोरान While के बाद I.N.G. form का प्रयोग किया जाता है, यह भी आप याद रखेगा तो जब उनको judicial custody में लिया गया प्रेंका शर्मा को judicial custody में लिया गया तो उस समय बिलकुल भी दिमाख नहीं लगाया Magistrate ने And even the Supreme Court ने यहां तक कि Supreme Court ने भी कोई यहां पर दिमाख नहीं लगाया While ordering her immediate release फिर देखे while है, while के बाद I.N.G. का प्रयोग है While ordering her immediate release कि एक Magistrate ने तो सिधा आद जोरी से custody में डाल दिया और Supreme Court ने सिधा उसको तुरंत release भी कर दिया तो ना Supreme Court ने यहां पर application of mind देखने को मिला है Supreme Court के दवारा और ना ही Magistrate के दवारा application of mind देखने को मिला है Did not recognize sufficiently the perverse manner in which the law was being used Did not recognize Supreme Court, देखिए यहां Supreme Court से ही जुड़ा है Supreme Court did not recognize Magistrate जो है उन्होंने recognize नहीं किया यह पहचाना ही नहीं कि sufficiently the perverse manner Perverse का मतलब एक तो भरस्ट हो सकता है कर्प्ट हो सकता है Perverse का मतलब contrary भी हो सकता है Irrational या illogical को भी आप perverse कह सकते है कि कितने एसंगत तरीके से किस एतारकिक रूप से illogical तरीके से कानून का इस्तमाल किया जा रहा था इस चीज़ को उन्होंने recognize ही नहीं किया It is a matter of some consolation Consolation का मतलब सांतवना होती है Consol से Consolation बनता है तो It is a matter of some consolation ये कुछ Consolation या तसली की बात है कह सकते हो That the apex court Consolation तसली का भी कह सकते है That the apex court जो सर्वोच चन्यायले है Observed a day later कि एक दिन के बाद Letter ये जो शब्द है LATER ये टाइम बताने के लिए यूज किया जाता है LATER होता तो यहाँ पर Sequence की बात होती और इस LATER का Antonym अगर आपको यूज करना हो तो आप यूज करेंगे Earlier ये समय में पहले के लिए यूज करते हैं समय में बात के लिए LATER यूज करते हैं Pulled Up Pulled Up का मतलब है Criticize करना अलोचना करना और West Bengal Government को LATER है Supreme Court ने For Delaying Mijsharma's Release For Technical Regions के तकनिकी कारणों से जो इनके Release का Delay किया गया इनको छोडने में जो देरी की गई उसके लिए LATER भी लगाई है Criticize भी किया है अलोचना की गई है Apparently का मतलब यहाँ पे है Obviously जो इस पस्ट रूप से है और Realizing है यहाँ पे Realizing का मतलब महसुस करना है पलिस जो की Obviously Realize उन्होंने किया है बहुत इस पस्ट तरीके से इनको पता लगा है That there was no offense In the first place की प्रथम दरश्टे आप अगर देखा जाए तो कोई यहाँ पर अपराद हुआ ही नहीं Has filed a closer report तो उन्होंने एक closer report यहाँ पे फाइल की है closer मतलब इस case को close करने की एक report फाइल की है Terming the complaint mistake of fact और यह कहा गया है term करने का मतलब है इसको इन शब्दों में बताया गया है The complaint आप mistake of fact की यह जो शिकायद जो हुई है वो mistake of fact है इसमें fact यहाँ पर fact की गलतियां हुई है इस खारण से गिर्फतारी हुई It is a reflection of the level of acrimony Acrimony का मतलब होता है कटूता कह सकते हो करकश कह सकते हो bitterness कहा जा सकता है So it is a reflection तो यह दर्शाया गया है of the level of acrimony कि किस प्रकार का किस स्तर की कटूता किस स्तर की कड़वाट है between the ruling ट्रिंडमूल कॉंग्रेस कि जो वहाँ पर सत्ताधरी पार्टी है West Bengal में ट्रिंडमूल कॉंग्रेस और BJP इन दोनों के बिच किस प्रकार की करकस्ता किस प्रकार बिटरनेस है यह देखने को मिला है इस केस में इन दमीडस्ट ओफ है वाइलेंस मार्ड मल्टी फेज इलेक्शन इन दमीडस्ट ओफ का मतलब है जो भी यह दोर चल रहा है उसके बीच वाइलेंस मार्ड का मतलब है Marrd का मतलब है spoil करना खराब कर देना, छतिग्रस्त कर देना Violence Marrd का मतलब है हिंसा से छतिग्रस्त, हिंसा से spoiled, हिंसा से जो ruined है, बरबाद है उसको कह सकते है Marrd तो जो हिंसा से प्रभावित और जो बहु चरण में multi-phase जो election चल रहा है उसके दोरान that the police entertained a complaint की police ने एक complaint एक शिकायत सुनी from a treadmill congress activities treadmill congress के कारे करता के दुआरा और सीधा उन्होंने सजा दे दी book करने का मतलब यहाँ पे सजा देना है punish करना है और मिज शर्मा परिंका शर्मा को यहाँ सजा दे दी गई for criminal defamation defamation का मतलब होता है अपमान को कह सकते हैं कि इन्होंने अपरादी कारिय में लिप्त पाया गया इस कारण से किया and offenses under the provisions of the information technology act और IT act के तहत इनको दोश करार दे दिया गया इन पर आरोप लगा दिये गए it is possible यह संबव है that some consider the morphed image की कुछ लोगों इन मौफड इमेज को जो यह change दिया कह सकते हो edited जो तस्वीरे हैं इनको मान लिया हो in which Miss Benergy's face was appended append का मतलब होता है जोड़ना add करना कि जिसमें Miss Benergy का जो चहरा था वो जोड़ा गया था एक एक्टर के photograph के साथ एक museum event जो नियू यूर्क में हुआ वहाँ पर defamatory, defamatory अपमान जनक तो कुछ ने इसको यहां से इसका connection इस बात का यहां से आप link करें कि कुछ ने इसको मान लिया था जो morphed image defamatory है अपमान जनक है but it is unclear लेकिन यह as past है कि how the police could arrest someone for defamation कि कैसे कोई police जो है वरेस्ट कर सकती है किसी को अपमान के लिए defamation के लिए based on a third party's complaint और तीसरे पार्टी के शिकायत के द्वारा यह कैसे police यहां पर complaint डायर कर सकती है मतलब कैसे आप किसी case को इस प्रकार से देख सकते हो a cyber crime police station handled the case cyber crime police station ने इस case को handle किया apparently का मतलब बताया था मैंने बिल्कुल clearly, obviously इस पर्ष्ट रोप से because it involved section 66A of the IT Act क्योंकि इसमें शामिल था section 66A of the IT Act इस धारा के तहत इसको मतलब शामिल किया गया, इस धारा को शामिल किया गया इसमें approvision एक ऐसा नियम declared unconstitutional 2015 जिसको 2015 में ही एसमविधानी करार दे दिया गया था कि यह unconstitutional है, यह act जो है, वो unconstitutional है section 67A और जो section 67A है which can be used only when sexually explicit material is transmitted in electronic form यह एक ऐसा दारा है, एक ऐसा section है, जिसका इस्तमाल केबल तभी किया जा सकता है जो sexually explicit material है उसको प्रसारित किया गया हो transmit का मतलब है, प्रसारित करना is transmitted है, passive का structure है यदि कोई sexually explicit material है, उसको transmit किया जाता है उसका प्रसारित किया जाता है electronic form में तभी इस धारा को invoke कर सकते हो, तभी section को invoke किया जा सकता है, thus what was at best a case of defamation तो यहाँ पे कहा गया है, तो इस प्रकार से क्या मतलब, जो case था defamation का, या अपमान का, उपमाना का a non-cognizable and valuable offense, non-cognizable cognizable, cognizable, वैसे तो समझने ही होगे है, ऐसे हो सकता है, लेकिन यहाँ पे जब नियाएक की बात है, law की बात है, तो उस तंदर में cognizable का मतलब होता है, within the jurisdiction of a court, कि कि इसी court यहाँ लेकिन यहाँ च्छितर में शामिल होने को बोलते है, cognizable, non-cognizable है, इसका मतलब नहाँ च्छितर में शामिल नहीं है, non-cognizable and valuable offense, कि एक ऐसा case जो कि यहाँ च्छितर में नहीं आता है, किसी नहाँ लेकिन यहाँ बैलेबल लक्षे, जिसमें एकमातर लक्षे यह रखा गया, कि जो accused है, जो भी ROP है, उसका remand लिया जाए, इसी उद्देशे से cyber crime के रूप में इसको दरशाया गया, project किया गया, while magistrates are often known to act mechanically, जहां magistrates से यह आशा की जाती है, उनको जाना जाता है, कि वो system से काम करेंगे, although that is no excuse for reminding the accused in the case, that is no excuse, यह कोई excuse नहीं है, कि इस case में remand लिया गया, मिस प्रियंका का जो ROP है, it is disconcerting, disconcerting का मतलब है, जो disturbing है, परिशान कर देने वाला, concerning है, बेचेन कर देने वाला, it is disconcerting, तो यह disturbing fact है, that a bench of the supreme court, कि एक bench, supreme court की venture, venture का मतलब है, take risk, एक risk लेना कह सकते हो, venture to advise her to apologize for sharing the image on facebook, it is disconcerting कि यह एक बेचेन कर देने वाली बात है, disturbing एक बात है, that a bench of the supreme court, supreme court की एक bench ने venture to advise her, उसको एक सला दी, एक risk लेकर सला दी, to apologize for sharing the image on facebook, कि उन्हों एक facebook पर image जो share की थे, उसके लिए माफी माँगे, the court included a gratuitous, gratuitous का मतलब होता है, not necessary कह सकते हो, not appropriate कह सकते हो, court included a gratuitous sentence in its order, तो court ने अपने जो आदेश दिया, उसमें जो gratuitous sentence का मतलब है, इसमें एक unnecessary या एक ऐसी चीज़ जो appropriate नहीं है, अनुप्यूक्त, एक बात इसमें कही गई, अपने आदेश में, the detenu, detenu का मतलब है, जो custody में है, जो भी custody में है, उसको detenu कहते हैं, shall however at the time of release, tender and apology, tender का मतलब offer करना कह सकते हैं, या फिर present करना कह सकते हैं, तो जो court ने आदेश दिया था, उसमें एक unnecessary sentence को involve किया गया, जोड़ा गया, और उसमें कहा कि जो custody में है, मतलब मिजप्रीन का शर्मा की बात है, वो जब time, जब release का time उनका होगा, जब उनको छोड़ा जाएगा, तो वो एक apology लिख के देंगी, एक माफी नामा लिख कर देंगी, the inclusion of apology requirement gives the impression, तो ये जो एक समाविशन किया गया है, ये एक शामिल किया गया है, कि एक माफी नामा चाहा गया है, सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, तो ये एक ऐसा impression है, that the court was more concerned about cooling freight tempers than about the blatant misuse of law, कि कोर्ट जो है, वो अधिक चिन्तित था इस बात को लेकर कि जो freight tempers हैं, freight का मतलब यहाँ पर बहुत जदा intense जो गुसा है लोगों के बीच, उसको शान्त करने में जदा यहाँ पे concerned दिखाई दी है, कोर्ट किसकी तुलना में about the blatant blatant, का मतलब बिलकुल obvious है, misuse of the law, तो जो एक कानुन का दुरुपयोग हुआ है, उसकी बजाए, यहाँ चिंतिया अधिक नजर आ रही है, freight tempers को कूल करने में, another disconcerting aspect, एक ओर जो disturbing पहलू है, aspect का मतलब पहलू होता है, is that the police continue to invoke section 66A, अब police के साथ continue का प्रयोग इसलिए कि police plural subject है, और continue यहाँ पे plural verb है, तो police के साथ हमेशा आपको verb कैसी लगानी है, plural ही use करनी है, another discuss concerning aspect, एक ओर जो बेचेन कर देने वाला पहलू है, वो यह है कि police अभी भी section 66A को invoke करता है, invoke का मतलब आवान करना होता है, चाहे वो कानून का हो, या इश्वर का हो help के लिए, in January, the apex court sought the center's response, January में सर्वोच नयाले ने center का response चाहा था, center से प्रतिकरिया चाही थी, on a petition, एक याचिका को लेकर, it claimed that that police officials were unaware that the section is no more on the statute book, statute book का मतलब वेधानिक book कह सकते हो, जो भी जिसमें भी कानून के नियम लिखे हुए हैं, उसको statute book कहा जाता है, तो जनवरी में apex court ने चाहा था, center का response चाही आचिका पर जिसमें यह दावा किया गया था कि police officials जो हैं, जो police अधिकारी हैं, वो अभी भी उनको पता नहीं है कि इस section को हटा दिया गया है, यह statute book में ही अभी 66A का यह invoke करते हैं, as the man issue of freedom of expression, एक जो मुख्य मुद्दा है, अभिव्यक्ति की आजादी का, thrown up by this case, जो की इस case में जो जाहिर हुआ है, is going to be heard in detail later, यह हो सकता है कि आगे detail में इसको सुना जाए, it is hopped ऐसी आशा की जाती है, कि the aberrant developments, aberrant का मतलब है, पथ विचलित कह सकते हो, बिलकुल जो normal case नहीं है, एनियमित हो गया है, it is hopped ऐसी आशा की जाती है, कि जो aberrant developments हुए है, जो भटकने वाले या फिर एकदम कह सकते हो, विचलित प्रकार के developments हुए हैं, अब तक will give way to a reasoned verdict, इन से कुछ मतलब कह सकते हो, कि यह सब चीज़ें हटकर, अब reasoned verdict, एक ऐसा न्याय, एक ऐसा verdict, एक संजिरने देखने को मिलेगा, जो reasoned है, तारकिक है, यह तो था first editorial, अब बात करें, दूसरे की, chasing stability, chase का मतलब पीछ करना, स्तिर्ता चाहना, स्तिर्ता को फिर से लेकर आना, climate change and energy policies, जलवायू परिवरतन और उर्जा संबन्दी जो नीतियां है, are top of the agenda in Australian, Australia's elections, यह Australia के चुनाओं में सबसे बड़े मुद्दे है, agenda plural ही होता है, agenda singular है, agenda d um अगर होता, तो singular होता, um को हटा देंगे, तो agenda plural हुआ, तो climate change and energy policies, दो यह मुद्दे हैं, यह Australia के election के top agenda में शामिल है, Australian Prime Minister Scott Morrison may have, in a manner of speaking, already scored a political victory ahead of the May 18 election, Australia के परथान मंतर स्कॉर्ट मौरिसन जो है, may have, in a manner of speaking, बोलचाल के तरीके में आप यह कह सकते हो, कि हो सकता है कि इन्होंने पहले से ही एक political victory, एक राजनेतिक जीत प्राप्त कर है, 18 माई को होने वाले election से पहले ही, इनको एक बढ़त दिख रही है, लग रहा है कि इन्होंने manner of speaking, बोलचाल के धंग में, यह कह सकते हो, कि इनको जीत मिल चुकी है, few had expected, few had expected, few had expected, किसी ने भी या आशा नहीं की थी, few लगा है, little लग रहा था, उससे पहले वाले एडिट अबर लोग हैं, जिन्होंने expect किया है, the socially conservative politicians to lash out the remainder of parliament's term when he took over as prime minister in August following a coup, within the ruling liberal party, कु का मतलब शडियंतर होता है, कु तक ता पलट शडियंतर उसको सेने विद्रो, इसके लिए उज़ करते हैं, तो few had expected, किसी ने भी या आशा नहीं की थी, the socially conservative politician कि जो एक समाजिक रूप से, ए करने वाले जो politician है, to lash out, lash out का मतलब होता है, आलोचना करना, criticize करना, कि वो criticize करेंगे, the remainder of parliament's term, जो संसद का जो बचा कुछा समय है, उसकी आलोचना करेंगे, when he took over as prime minister, जब उन्होंने सत्ता संभाली थी, जब उन्होंने prime minister की सपतली थी, in August, August में, एक शैन्ने विद्रो के ब within the ruling liberal party, और ये जो कू हुआ था, ये जो सैन्ने विद्रो या फिर कहें कि एक शडियंतर था, ये जो विद्रो देखने को मिला था, ruling party में ही देखने को मिला था, ruling party कौन सी है, liberal party, in the past, पिछले दिनों में, the country has seen many heads of government toppled, toppled का मत तक्ता पलट को बोलते हैं, तो country ने देखे है देश ने देखे हैं, बहुत सारे governments के head को तक्ता पलट होते हुए देखा है, बहुत सारे ऐसे नेता देखे हैं, जहां पर government के head में प्राइम इंस्टर्स को देखा है, जो तक्ता पलट के शिकार हुए हैं, that said, Saturday's election may not prove an easy ride for the former marketing executive, तो that said, यह कह सकते हो इसमें कि Saturday को होने जो 18 माई के जो election है, may not prove an easy ride, यह हो सकता है कि एक आसान रहा नहीं हो, for the former marketing executive, जो भूत पूर है, marketing executive है, मतलब है, जो Morrison है, उनके लिए, the polls may not signal an end to the political instability, यह जो चुनाव है, पॉल्स चुनाव, यह हो सकता है, may possibility, probability denote करने के लिए, use किया जाने बाला model है, तो चुनाव है, हो सकता ह है, कि वो संकेत नहीं है, कि political instability का अंत हो जाएगा, राजनेतिक जो एस्तिरता का दोर्ट चल रहा है, Australia में उसका अंत हो जाएगा, यह संभौत है, उसका संकेत नहीं है, वो राजनेतिक एस्तिरता, जिसने, that has dog, that relative pronoun हुआ, inestability की बात कर रहे हैं, इसलिए यहाँ पे has का प पीछा करना, तो यहाँ पे है कि वो political instability that has dog Australian politics of late, of late का मतलब है, recently, हाल ही में जिसने Australia को लगातार फोलो किया है, लगातार यहाँ पे जेज किया जा रहा है, from combating climate change to shaping energy policies, देखे, from or to का यहाँ combination है, यहाँ से लेकर यहाँ तक यह कहना चाहरा है, तो from combating climate change, जलवायू परिव energy policy, उर्जा नीती जो है, उर्जा समधी नीतियां है, उसको shape करना, Mr. Morrison's liberal party, Mr. Morrison's liberal party has a divided house, यह party मतलब बटी हुई है, दो अलग-अलग हिस्सों में between moderates and conservatives, यह दो अलग-अलग group बन गए हैं इनके, these differences, यह जो मतभेद हैं, difference का मतलब मतभेद होता है, were manifest, manifest का मतलब obvious हैं, जो देखने में आ रहा है, तो यह जो मतभेद हैं, वो बिलकुल obvious थे, इस पश्ट थे, in the outing of the Malcolm Turnbull last year, आउस्टिंग का मतलब expel होता है, बाहर निकालना होता है, निर्वासन होता है, तो जो यह देखने को मिले, एक दम सपश्ट रूप से मतभेद देखने को मिले, जब Malcolm Turnbull को पिछले साल आउस्ट किया गया, हटाया गया, and continue to elude a resolution, resolution का मतलब एक प्रस्ताव हो सकता है, elude का बचना है, और जब लगातार इनका जो एक रवया था, एक resolution से बचते दिख रहे थे, उस समय यह देखने को मिला, इनके differences, the words dryest inhabited continent, inhabited का मतलब है, जो occupied है, जहां पर लोग रह रहे हैं, तो विश्व का सबसे ज़्यादा सूखा और inhabited continent है, यह ऐसा महादीप है, जो जो विश्व का सबसे ज़्यादा सूखा महादीप है, और वहां पर लोग रहते भी है, is confronting, confronting का मतलब सामना करना होता है, its own vulnerability, vulnerability का मतलब कमजोरी है, to the effects of global warming, तो यह जो एक continent है, वो उस का सामना है, उसका confrontation है, किस से, अपने खुद की कमजोरियों से, to the effects of global warming, कमजोरियां किस के खिलाफ है, किस के प्रती है, तो यहां पर global warming, जो वेश, global warming है, उसके प्रभाव से, जो vulnerability देखने को मिल रही है, Australia में, उस से confrontation इसका चल रहा है, Australia among the world's largest wheat exporters, Australia जो विश्यों के सबस बड़े गेहु निरियात करने वाले देशों में से आता है, has been forced, यह passive voice का structure है, यह मजबूर है, to take recourse, recourse का मतलब क्या है, recourse का मतलब है, साधन कह सकते हो, forced to take recourse, to bulk imports of the grain, तो सबसे बड़ा निरियातक जो देश है, विश्यों के, उन में से एक Australia, अब यह मजबूर है, to take recourse, एक medium, एक साधन लेने के लिए, to bulk, bulk का मतलब होता है, बहुत बड़ी मात्रा में, imports of the grain, तो अब यह देखे, इसको आयात करना पड़ रहा है, अनाज का, consequent का मतलब होता है, बाद में, to severe droughts in its eastern states over two years, क्योंकि पिछले दो सालों में, यहां पर बड़ा सूखा पड़ा है, drought क मतलब सूखा है, गंभीर सूखा पड़ा है, उसके बाद से इसको आयात करना पड़ रहा है, जो कि बहुत बड़ा नीरियातक देश है, Mr. Morrison, a supporter of coal generated power, Mr. Morrison, जो प्रधान मंतरी हैं, जो कि समर्थक है, coal generated power के कोईले से, बिजली generate करने के संदर में, मतलब कह सकते हो, कि यह है, immigration को लेकर, पलाइन को लेकर, difficult to defend in the wake of, in the wake of का मतलब होता है, परिनाम सोरूप, terrorist attack in neighboring New Zealand, जब पड़ोस में ही एक देश है, न्यूजिलेंड, उनमें जो आतंगवादी हमले हुए हैं, उसके बाद में, उसके परिनाम सोरूप, जो Mr. Morrison है, जो की coal generated power के supporter हैं, यह हो सकता है कि उनका जो hardline stance है, उसको मुश्किल, उनको लगे कि उनका जो सकतरवया है, immigration को लेकर, वो difficult है, defend करना, वो अब defend नहीं कर पाएंगे इस चीज़ को, the opposition labor party, जो विरोधी party है, labor party, seems to enjoy an age over the governing center, right, liberal, national, coalition, coalition का मतलब good यागट बनता है, according to opinion polls, जो opinion polls आएं हैं, उसमें अगर देख नावका, तो वहाँ पर देखने को मिलता है, कि opposition labor party है, उसको थोड़े सी बढ़त है, यहाँ पर age का मतलब यहाँ पर बढ़त है, डवांटेज है, liberal party पर, its leader, Bill Shorten, उसके जो नेता है, Bill Shorten, labor party के, has rallied the party during its time, यहाँ पर यहाँ पर रिली, अगर वर्ब के रूप में, इसका मत पोजिशन बैठी है, उस समय तरीका, और इन्होंने किया है, साथ लेकर चले है, labor advantage stems from, stem from का मतलब है, originate from, कहीं से निकलने को बोलता है, stem from, originate from, तो labor advantage stems from its promise of a living ways, tighter regulation, ambitious targets on carbon emissions, अब labor party को advantage क्यों है, क्योंकि यह देखिए, यहाँ सा originate होता है, इसका advantage कि इनका promise है, living ways, कि वो अच्छे से मजदूरी देंगे, जीव आजवी का यापन करने के लिए ways देंगे, tight regulation, सक्त नियमन करेंगे, ambitious targets और उनके महत्यों कांक्षी जों लक्षे है, carbon emissions को लेकर, carbon का उत्सरदन बहुत जादा है, उसको regulate करने संबंदी, यह सब करेंगे, इस कारण से इनको advantage दि reduction हम कर देंगे, यह नोंने कहा है, लेबर पार्टी ने, carbon emission में, on 2005 levels by 2030, 2030 तक, 45% reduction हम कर देंगे, is part of its manifesto, यह एक हिस्सा है, उनके घोशना पत्र का, aimed at appealing, aim के साथ at लगता है, proposition इसलिए, इन जी है, aimed at appealing to Australia's growing number of green waters, क्योंकि यह green waters जो है, green waters का मतलब है, green party है, और यह कह सकते हो, eco politics है, प्रकार की, जो भी party, जो भी नेता, ecosystem को संभालने की बात करता है, climate चूंकि वहाँ बहुत बड़ी समश्या है, उसको handle करने की बात करता है, उस प्रकार के waters, जो उनके पक्ष के जो waters है, उनको लुभाने का यह काम करेगा, इसी कारण से इनोंने घोशना पत्र में यह जी शामिल की है, conversely का मतलब बिल्कुल opposite, बिल्कुल विप्रीट, conversely the pro business credentials of Mr. Morrison's liberal national coalition are said to have been steadily eroded as the government has rene, renec donors promise of corporate tax cuts, renec का मतलब है, promise पूरा ना करना, रेने का मतलब promise पूरा ना करना, promise तोड़ देना, इसके विप्रीट जो pro business credentials है, pro business का मतलब है, अगर रूप से सकरिये, जो सकते हो, जो characteristics है, Mr. Morrison के, जो कि मैंने पहले ही वाता है, इसमें पहले mention किया गया था, कि ये एक business man रह चुके हैं, तो Mr. Morrison के जो liberal national coalition है, are said to have been steadily eroded, अब ये कहा जाता है उसके बारे में, कि भई ये धीरे-धीरे कमजोर हो रहा है, उनका ये जो credentials है, धीरे-धीरे कमजोर हो रह क्योंकि government ने वादा खिलाफी की है, government जब सत्ता में आई थी, अगस्ट में तब उसने वादा किया था, कि हम corporate tax cuts का इनने वादा किया था, लेकिन ऐसा वो नहीं कर पाए, इस कारण से ये यहाँ पर erode होते वे नजर आ रहे हैं, the package of measures unweld in the pre-election budget in April may only have a moderate impact, the package of measures unweld, unweld का मतल चले जाएंगे, जो भी, यहाँ पर major से, जो भी steps उठाएंगे, unweld in the pre-election budget, जो की pre-election budget में सामने आए, in April may only have a moderate impact हो सकता है, उनका प्रभाव थोड़ा सा ही पड़े, moderate ही पड़े, as with several industrialized democracies, बहुत सारी जो industrialized democracies हैं, ऐसे लोकतंत्र हैं, जो उद्योग धंदों पर आधा quality, and smaller parties and independents, could potentially tilt the balance of power in the Senate, तो as with several industrialized democracies, जो industrialized democracies हैं, water disillusionment का मतलब है, मतदाताओं का ब्रहम, disillusionment का मतलब, मती भ्रहम होता है, भ्रहम होता है, with the principal parties, is yielding a fragmented polity, यहां पर yield का मतलब produce करना, तो जिस प्रकार से industrialized democracy में देखने को मिलता है, water disillusionment with the principal parties, जो मतदाताओं का principal parties, मुख्य पार्टी से disillusionment है, मुख्य पार्टी से, मतलब, विमुख हो जाना है, is yielding a fragmented polity, यह एक प्रकार से fragmented polity को उत्पन कर रहा है, produce कर रहा है, fragmented मतलब, कह सकते हो, टुकडो में बटी भी polity, राजनीती, and smaller parties and independent, तो छोटी पार्टी जो है, या फि अपनी और जुका सकते हैं, वो अपनी तरफ इसको ले सकते हैं, which is crucial for the passage of legislation, जो की important भी है, crucial भी है, legislation के पैसिज में, विधेयक जो है, legislation है, कानून है, नियम है, उसके तरीके में, पैसिज में, उसके गली आरे में कह सकते हो, पैसिज का मतलब, यहां पे तरीका कह सकते हो, सा हाल ही के दशकों में, consistent economic growth, यहां पर जो economic growth देखने को मिली है, बहुत ही consistent देखने को मिली है, and modest levels of unemployment, और जहां पे unemployment बिरोजगारी है, उसके modest level मतलब, यहां तक की बिरोजगारी है, वो मतलब, आप सहन कर सकते हो, ज़्यादा नहीं है, तो Australia has a remarkable track record in decent decades, हाल ही के दशकों में, कह सकते हो, sheer कह सकते हो, तो यह जो परिद्रश्य है, यह बिल्कुल विप्रीथ है, to the incessant political swings, incessant का मतलब लगातार, जो political swings है, इसका मतलब राजनेती कभी इधर, कभी इधर, ऐस्तिरता का दोर जो चल रहा है, उसे बिल्कुल विप्रीथ है, that impaired legislative agenda, जो की रुकावट डालत है, political swings, राजनेती का इस्तिरता, और यह swings के लिए यहां पर impaired है, रुकावट डालना, the legislative agenda का मतलब है, जो भी विधान मंडल कह सकते हो, उनके जो agenda है, उनमें विवधानकारी है, what is without doubt, जो की बिना किसी शक के, is that the turnout will be high at the polls, as voting is compulsory registered waters, यहां पर turnout जो है, यह भी जो परिदाम मिकलने वाला है, वो बहुत ही हाई रहेगा, as the poll सुनाओ में, क्योंकि यहां पर voting compulsory registered voters के लिए, अनिवारी रूप registered voters को यहां पर vote देना होता है, तो यह हमने दो editorial sessions आज के discuss की है, 16th of May के, मिलेंगे कल 17th of May को, नए session के साथ, तब तक इतना मशकार, thank you very much.